अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और अल्लाह पाक के करम से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो आज हम बनाएंगे चिकन कड़ाही। इसके लिए ये मैंने 750 ग्राम चिकन लिया है, यानी ना आधा किलो है ना एक किलो, ये तीन पाव चिकन है। और ये तीन बड़े साइज़ के Tamater का मैंने paste बना लिया है। एक cup Dahi, one tablespoon dhaniya powder, one tablespoon salt, half teaspoon haldi powder, one teaspoon Laal mirch powder और वन टीस्पून ही काली मिर्च का पाउडर जाएगा और one tablespoon ginger garlic paste और ये harry mirchen और लीमू ये हम एंड में डालेंगे। और ये piyaz हैं, ये मैंने चार मीडियम साइज़ के piyaz ले लिए हैं और इन्हें इस तरह से हाफ़ कट कर लिया है। वो इसलिए किया है क्योंकि अब हम इन्हें boild करेंगे और उसके बाद हम इसे ग्राइंड करके इसमें डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी हमने boild कर लिया है, अब हम इसमें ये piyaz add कर देंगे और इन्हें boild कर लेंगे। यही राज है कि restaurant में जो हम कड़ाही खाते हैं वो उसकी ग्रेवी बहुत थिक होती है और बहुत ही क्रीमी होती है। आज मैं आपको restaurant जैसी ही कड़ाही बनाना सिखाऊंगी। Piyazon के boild होने तक हम इस dahi में ये सारे स्पाइसेस add कर देंगे। Dhaniya powder, kali mirch का पाउडर, Laal mirch powder, haldi powder और इन्हें मिक्स कर लेंगे। सॉल्ट मैं इसमें अभी इसलिए add नहीं करूँगी क्योंकि वो मैं चिकन को फ्राई करते हुए उसमें पहले ही डाल दूँगी। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करके रख लेंगे। ये बहुत मज़े की बनती है, आप इसे मेरी रेसिपी से ज़रूर ट्राई करें और आप देखेंगे कि वाकई ये restaurant जैसी तैयार होगी। इन्हें हमने मिक्स कर लिया है और यहाँ piyaz भी boild हो रहे हैं। इन्हें हमने सिर्फ पाँच मिनट के लिए boild करना है। Boild करने का मकसद ये है कि इनकी जो स्मेल होती है वो निकल जाए। Boil करने के बाद वो निकल जाती है और आप देखेंगे कि ग्रेवी में जब हम ज़्यादा piyaz डालते हैं तो बस piyazon का ही टेस्ट आता रहता है। आप इस तरह से boild करके इन्हें ग्राइंड करके डालेंगे तो आप जितने मर्ज़ी piyaz डाल लें तो ग्रेवी भी ज़्यादा तैयार होगी और टेस्ट भी बहुत ही मज़े का बनेगा। ये boild हो गए हैं, हमें इन्हें ये देखें इसी तरह से boild कर लेना है और बस फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसका पानी छान लूँगी। छानने के बाद भी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये किस फॉर्म में आ चुके हैं। ये देखें ये boild होने के बाद इस तरह से हो गए हैं, बहुत ही सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इन्हें ग्राइंड कर लेंगे और इसमें डालेंगे। अब मैं कढ़ाई में एक प्याली cooking oil add कर दूंगी।
और इसमें ये देखें ग्राइंड किए हुए प्याज add कर देंगे। इनका मैंने फ़ाइन paste बना लिया है। इन्हें हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इन्हें हमने बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस गोल्डन फ्राई करना है। ये गोल्डन फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें ginger garlic paste add कर देंगे और इसे भी थोड़ा सा प्याज़ों के साथ फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें chicken add कर देंगे और इसका कलर चेंज होने तक इसको फ्राई करते रहेंगे। इसे फ्राई करते हुए ही हम इसमें सॉल्ट add कर देंगे और अब इसे फ्राई कर लेंगे। Chicken को हमने फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें ये Tamater का paste add कर देंगे और इसे chicken के साथ कुक कर लेंगे। अब हम इसे दो से तीन मिनट के लिए कवर करके कुक कर लेंगे। तीन मिनट हो गए हैं। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें ये Dahi add कर देंगे और इसे मिक्स करके दोबारा से कवर करके इसे छः से सात मिनट के लिए हम मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे ताकि हमारा chicken भी अच्छे से गल जाए और मसाले भी कुक हो जाएं। ये देखिए सात मिनट गुज़र चुके हैं और chicken भी हमारा गल चुका है और हमारी कढ़ाई तकरीबन तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें Harry mirchen add कर देंगे और इन्हें भी एक मिनट का दम दे देंगे। Harry mirchen भी इसमें कुक हो चुकी हैं। अब हम इसकी फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें गरम मसाला पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे और ये हाफ लेमन इसका जूस भी इसमें add कर देंगे और ये Harra dhaniya इसे भी हम इसके ऊपर गार्निश कर देंगे। और ये कटी हुई अदरक है, जूलियन कट किया हुआ है, इसे भी हम डाल देंगे। अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह कढ़ाई हमारी बहुत मज़े की तैयार हुई है।
और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें, इंशाअल्लाह ये आपको बहुत पसंद आएगी। मुझे दुआओं में याद रखिए। मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लें। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें। मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।